Banknifty में देखिए यहाँ पर Doji Pattern बना है, एक डाउन अप ट्रेंड होने के बाद यहाँ पे Doji Pattern बना। अगर यहाँ पे ये फर्स्ट कैंडल जो है डोजी से पहले वाला कैंडल अगर इसको ब्रेक डाउन करता है तो ये Doji Pattern जो टॉप पर बना है वो काम कर जाएगा। यहाँ पे देखिए ब्रेक डाउन हो रहा है लेकिन क्लोजिंग मैटर रखता है। अब यहाँ पे अगर क्लोजिंग मिल जाता है तो फिर आप सपोर्ट तक ले सकते हैं टारगेट, या फिर उसके नीचे तक का मिल सकता है। कुछ इस तरह से पैटर्न को आप जब तक समझेंगे नहीं लाइव मार्केट के अंदर आपको समझ में नहीं आएगा। यहाँ पे देखिए ब्रेकडाउन किया है, अगर यहाँ पे एंट्री मारते हैं तो यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पे फिर मार्केट रिवर्स हो रहा है, मतलब आपका स्टॉप लॉस हिट हो सकता है। स्टॉप लॉस जो है Banknifty का ये चार्ट है, इस चीज़ पे आप ध्यान दीजिए किस तरह से मार्केट में आपको कैंडल पैटर्न बन रहे हैं। जब तक ये आपको समझ में नहीं आएगा मार्केट में तब तक आप ट्रेडिंग नहीं कर सकते। तो इस चीज़ को समझिए। देखिए यहाँ पे जो Doji Pattern टॉप पे बना था ये फेल फाइनली फेल हो गया है। तो पैटर्न जो बनते हैं वो फेल भी होते हैं, दस, दस बार में से छः बार सक्सेस होते हैं, चार बार फेल हो गए। तो इस चीज़ को आप देखिए। फिर यहाँ से अब जो है पैटर्न नीचे की तरफ आ रहा है। अब यहाँ पे देखिए कि हायर जो है नया जो है हाई बनाते हुए जा रहा है। फिर यहाँ पे मार्केट नीचे की तरफ मूव किया, तो यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस खा गया। अगर आप जो है पूरा डिसिप्लिन ट्रेडर हैं तो यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस खा गया। अगर या फिर अगर आप थोड़ा देर रुक गए होंगे एक दो कैंडल तो फिर आपका स्टॉप लॉस बच गया होगा। लेकिन यहाँ पे कुछ इस तरह से मोमेंट बन रहा है, तो इसके हिसाब से अगर आपको काम करते हैं तो फिर आपको समझ में आएगा। फाइनली यहाँ पे ये कहना है कि ये जो लाइन है जिसको टच करके जा रहा है ये ट्वेंटी ई एम ए का लाइन है जिसको टच करके निकल गया। अब यहाँ पे अब देखिए कि डाउन ट्रेंड की तरफ फॉर्मेट बन रहा है। अब डाउन ट्रेंड अगर फॉर्मेट बन रहा है तो इसमें किस तरह से काम करते हैं इस चीज़ को भी देख सकते हैं। तो इस चीज़ को समझना ज़रूरी है। यहाँ पे जो है सपोर्ट और रेजिस्टेंस देखिए फिर इस जोन के अंदर आ गया। पहले सुबह में मॉर्निंग के टाइम में साइडवेज मार्केट था, फिर उसके बाद जो है मॉर्निंग के बाद फिर थोड़ा अप डाउन पे खींचा एसएल सबका खा के फिर मार्केट इस तरह से स्थिर है।